नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों बात करें दिल्ली विधानसभा चुनाव की तो ओपिनियन पोल तो आते जाते रहते हैं, लेकिन बात करें कांग्रेस ने दिल्ली में वापसी करने के लिए जो घोषणा पत्र जारी किया है वो चौंकाने वाला है। जिस प्रकार से आम आदमी पार्टी ने दिल्ली वासियों के लिए फ्री बिजली, फ्री पानी, फ्री में इधर उधर आना जाना सफ़र की व्यवस्था की थी, उसी पग पे चलते हुए कांग्रेस ने भी अपना घोषणा पत्र जारी किया। कांग्रेस के घोषणा पत्र में बात करें सौ इंदिरा कैंटीन खोलने का ऐलान है, जिसमें पंद्रह रुपये में खाना दिया जाएगा। उसके बाद झुग्गी झोपड़ियों को पक्का करने का ऐलान भी कांग्रेस द्वारा किया गया है दिल्ली में। सी ए सी ए सबसे बड़ी ये घोषणा हो सकती है, जो सी ए ए आया था उसको लेके सुप्रीम कोर्ट में कांग्रेस चुनौती देगी अगर जो दिल्ली में कांग्रेस की सरकार आती है। उसके बाद 300 यूनिट फ्री बिजली देने का भी वादा किया है तथा इससे कम यूज करने पे कैशबैक भी देने का वादा किया। वहीं बात करें सबसे बड़ी जो बात हो सकती है बेरोजगारी भत्ते को लेकर, यहाँ पे कांग्रेस ने ऐलान किया है कि जो लोग ग्रेजुएशन यानी कि स्नातक हैं उनको पाँच हज़ार रुपये बेरोजगारी भत्ते के रूप में, साथ में जो लोग पोस्ट ग्रेजुएशन यानी कि परास स्नातक हैं उनको यहाँ पे दिया जाएगा पचहत्तर सौ रुपये बेरोजगारी भत्ते के रूप में। इससे पहले मैंने ओपिनियन पोल बताया था जिसमें बीजेपी को बड़ा फायदा होता हुआ दिख रहा था वोटिंग परसेंटेज में। और सीटों की बात करें, सीटों में भी दो चार सीटें बीजेपी की बढ़ी थी, लेकिन कांग्रेस को सीधा सीधा नुकसान हो रहा था चूंकि कांग्रेस ने अपना मैनिफेस्टो रिलीज नहीं किया था। लेकिन अभी अभी बात करें कांग्रेस ने अपना मैनिफेस्टो रिलीज कर दिया यानी कि घोषणा पत्र रिलीज कर दिया है। उसके बाद यहाँ पे एक से दो दिनों में देखेंगे क्या ओपिनियन पोल कहता है, कांग्रेस को फायदा होता है या नहीं। लेकिन हम बता दें अभी जो कांग्रेस है वो आरजेडी के साथ गठबंधन करके दिल्ली में चुनाव लड़ रही है। वहीं बीजेपी की बात करें, जेडीयू, बीजेपी और शिरोमणि अकाली दल के साथ गठबंधन करके चुनाव लड़ रही हैं। वही बात करें इसके पहले जो सर्वे आया था उसमें आम आदमी पार्टी को उनसठ सीटें, बीजेपी को आठ सीटें, कांग्रेस को तीन सीटें मिल रही थी। लेकिन बात करें अभी जो कल का जो सर्वे है उसके हिसाब से देखें तो बीजेपी को वोटिंग परसेंटेज में बहुत बड़ा फायदा हुआ है। बीजेपी की बात करें तो बीजेपी को वोटिंग परसेंटेज के हिसाब से सैंतीस परसेंट वोट मिल रहे हैं। वहीं आम आदमी पार्टी के खाते में सैंतालीस, कांग्रेस को चार परसेंट, अदर के खाते में एक परसेंट, और जो तय नहीं कर पाए हैं कि किन किन को वोट देंगे उनकी संख्या ग्यारह परसेंट है। वहीं बात करें अगर जो इन वोटिंग परसेंटेज को सीटों में कन्वर्ट करें तो यहाँ पे सबसे बड़ी बात आम आदमी पार्टी की सरकार दिल्ली में आ सकती है। बावन से पचपन सीटें यहाँ पे आ रही हैं आम आदमी पार्टी के खाते में, बीजेपी के खाते में बारह से चौदह सीटें, कांग्रेस की बात करें एक से दो सीटें कांग्रेस के खाते में आती हुई नजर आ रही हैं। तो दोस्तों ये था ओपिनियन पोल और कांग्रेस का घोषणा पत्र जारी होने के बाद जो कल का ओपिनियन पोल होगा वो बहुत महत्वपूर्ण होगा। इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बने रहिए हमारे नेक्स्ट वीडियो के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों, जय भारत।